एक गाव में रामू नाप नमसकार क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है अमका एक किसान रहता था वह अपने खेत में काम करके अपना गुजारा चलाता था एक दिन वह अपने खेत के बीज लेने के लिए शहर गया दूकान में जब वह बीज ले रहा था तो उसकी नजर द दोनों घड़े ले लिए अगले दिन उसने दोनों घड़ों को रसी की सहायता से एक गंडे में बांध दिया और नदी की ओर पानी लेने चला गया नदी में उसने पानी भरा और अपने घर आ गया घर आने पर उसने देखा कि एक घड़े में पूरा पानी था जबकि दूस पर गया और आकर उनका पानी बड़े बरतन में डाल दिया। किसान के जाने के बाद फोटा घड़ा सही घड़े से बोलता है कि मैं किसी काम का नहीं हूँ। मैं रोज आधा पानी रास्ते में गिरा देता हूँ फिर भी मालिक मुझे रोज नदी पर ले जाते है। सही घड़ फिर भी आप मुझे लेकर जाते हो। मैं आपकी मेहनत को खराब कर रहा हूँ। इसलिए मुझे यही छोड़ दो। इस पर रामू फूटे घड़े से बोला कि तुम अपने आपको बेकार मत समझो। तुम मेरे साथ चलो और रास्ते में आते समय रास्ते के फूलों को फूटा घड़ा मान गया और रामू दोनों घड़ों को लेकर नदी से पानी लेने चला गया। आते समय फूटे घड़े ने रास्ते के फूलों को देखा तो उसको बहुत अच्छा लगा। लेकिन जैसे ही घड़ पहुंच कर उसने अपने अंदर आधा पानी देखा तो वह फिर से दुखी हो गया। रामू ने फूटे घड़े को बताया कि तुम बेकार नहीं हो तुम भी बड़े काम के हो। जब मुझे पता लगा तुम फूटे हुए हो तो मैंने फूलों के बीज लाकर रास्ते में बो दिये। तुमने जो रास्ते में आते समय फूल देख यह बात सुनकर फूटे घड़े को महसूस हुआ कि मैं बेकार नहीं हूँ। मेरा भी कुछ लाब है। नेतिक शिक्षा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कोई भी चीज बेकार नहीं होती। हमें उसकी अच्छाए को ढून कर निखारना चाहिए। झाल